नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं Janta Junction. panchayat chunav की रणभेरी बज चुकी है, चुनावी बिगुल फूका जा चुका है। बाकायदा नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुए राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में चुनाव आयोग के प्रस्ताव को मंजूर कर लिया गया है और इसके अनुसार 11 चरण में चुनाव होने हैं। 24 सितंबर से 12 दिसंबर के बीच में 11 चरण में चुनाव होने हैं और 24 अगस्त को इसको लेकर आधिकारिक नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। आपको बता दें कि अब इसको लेकर तमाम सियासी पार्टियां भी एक्टिव हो चुकी हैं। एक्टिव तो पहले से हैं, अब कहीं ना कहीं इसको लेकर रणनीति बनाने में जुट गई है। चुनाव आयोग के गाइडलाइन में स्पष्ट तौर पर कहा गया है कि कोई भी जनप्रतिनिधि, यानी जो इस चुनाव को लड़ेगा, जो उम्मीदवार होगा, वो पॉलिटिकल पार्टी के बैनर या फिर उनके चुनाव चिन्ह का इस्तेमाल नहीं करेगा। अगर ऐसा करता है तो उनकी उम्मीदवारी रद्द हो सकती है। ये चुनाव भले ही पार्टी लेवल पर ना हो रहा हो, चुनाव आयोग का गाइडलाइन भी हो, लेकिन तमाम सियासी पार्टियां पर्दे के पीछे से अपने कार्यकर्ताओं को, अपने समर्थित उम्मीदवारों को जिताने की भरपूर कोशिश करेगी और इसकी तैयारी महीनों पहले से। आपको बता दें कि महीनों पहले बीजेपी कार्यालय में एक मिलन समारोह हुआ था, जहां आरजेडी और लोजपा के कई नेताओं को पार्टी में शामिल किया गया था। उस वक्त मंच पर खुद सुशील मोदी, भूपेंद्र यादव जैसे नेता थे और स्पष्ट तौर पर कहा था कि भले ही ये आने वाला पंचायत चुनाव पार्टी लेवल पर नहीं हो रहा हो, लेकिन बीजेपी इसकी भरपूर कोशिश करेगी कि उसके समर्थक कार्यकर्ता जो है इस चुनाव में जीत दर्ज करें और महागठबंधन भी इसके लिए को लेकर तैयारी कर रहा था। आपको याद होगा आरसीपी सिंह कुछ दिनों पहले, कुछ महीनों पहले कह लें, लगातार प्रदेश स्तर के कार्यकर्ता, जिला स्तर के कार्यकर्ता और प्रखंड स्तर के कार्यकर्ता को ट्रेनिंग दे रहे थे। हालांकि ये कहा जा रहा था कि वो कार्यकर्ताओं को इस बात को लेकर ट्रेनिंग दे रहे हैं कि वो नीतीश कुमार की योजनाओं से लोगों को अवगत कराएं, लेकिन इसका मुख्य एजेंडा वो पंचायत चुनाव था, क्योंकि आरसीपी सिंह बार-बार इस बात का जिक्र करते हैं कि हमें अगर जेडीयू को नंबर वन पार्टी बनाना है तो अपने संगठन को मजबूत करना होगा, और वो इसे पंचायत चुनाव से भी जोड़ते हैं। और अब एक बार लग रहा था कि महागठबंधन हो सकता है कि एक साथ पंचायत चुनाव में अपने उम्मीदवारों को उतारे, लेकिन बता दें कि इस पंचायत चुनाव में चाहे वो आरजेडी हो, माले हो या फिर कांग्रेस हो, अपने अपने समर्थित उम्मीदवारों को इस पंचायत चुनाव में उतारेगी। आरजेडी का स्पष्ट तौर पे कहना है कि पंचायत चुनाव लेवल पे 50% उम्मीदवार हमारे लोग होते हैं और हम पूरे बिहार में अपने उम्मीदवार को उतारेंगे। एक ही पंचायत में एक ही पद पर अगर आरजेडी के दो उम्मीदवार उतरेंगे तो हम उनके बीच अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने की कोशिश करेंगे ताकि पूरे बिहार के पंचायत चुनाव में ज्यादा से ज्यादा आरजेडी के लोग जीत कर आएं। इसी बीच कांग्रेस ने भी स्पष्ट तौर पे कह दिया है कि उसका किसी समझौता नहीं है। अगर ये पार्टी के लेवल पे होता तो महागठबंधन के लेवल पे समझौता होता, लेकिन चूंकि भक्त चरण दास जो कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी हैं, पिछले दिनों पूरे जिले का दौरा कर रहे हैं, प्रखंड स्तर का दौरा कर रहे हैं और अपने कार्यकर्ताओं को जागरूक भी कर रहे हैं, जागरूक भी कर रहे हैं। और कांग्रेस पूरे प्रदेश में पंचायत चुनाव अपने दमखम पर लड़ेगी। साथ ही साथ माले ये चाहती है कि महागठबंधन के लेवल पर समझौता हो। माले इस बात को लेकर फेवर में है कि अगर महागठबंधन एक समझौता बना ले कि वो किन किन पंचायत चुनाव पर कितने पार्टी से समर्थित उम्मीदवार पंचायत चुनाव में उतरेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा है। तो माले कह रही है कि हम भी अपने लोग उतारेंगे। बता दें कि पंचायत चुनाव को लेकर तमाम सियासी पार्टियां अब एक्टिव हो गई हैं, क्योंकि हर कोई अपने संगठन को मजबूत करने की कोशिश कर रहा है और तमाम सियासी पार्टियों के द्वारा ये बात बार बार कही जा रही है कि जिसका संगठन मजबूत मजबूत होगा वही बिहार की सियासत पर राज करेगा। तो पंचायत चुनाव में पॉलिटिकल पार्टियां स्पष्ट रूप पर भले ही ना दिखे, उनके बैनर का इस्तेमाल ना हो, उनके चुनाव चिन्ह का इस्तेमाल ना हो, लेकिन पर्दे के पीछे तमाम सियासी पार्टियां इस बात की भरकस कोशिश करेगी, भरपूर कोशिश करेगी कि उसके अपने लोग उम्मीदवार पंचायत चुनाव में ज्यादा से ज्यादा संख्या में जीत कराएं। आप देखते रहें जनता जंक्शन, हम आपको बिहार की तमाम छोटी बड़ी खबरों से लगातार अपडेट करते रहेंगे।